Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के अंतर्गत गठित विशेष न्यायाधीश का न्यायालय अपील के प्रायोजन के लिए उच्च न्यायालय की स्थानीय अधिकारिता कौन सा न्यायालय समझा जाएगा? चार ऑप्शंस यहाँ पर आपके सामने हैं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा सत्र न्यायाधीश का न्यायालय। पहला ही ऑप्शंस यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अधीन विशेष न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस धारा के तहत है? तो किस धारा के तहत है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा धारा 14 के तहत। तीसरा ऑप्शंस यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ श्रेणी के पुलिस अधिकारियों की नियमावली 1991 के प्रस्तर 4 में उल्लेखित दंड कौन अधिकारी दे सकता है? चार ऑप्शंस आपके सामने ये हैं। तो दंड कौन दे सकता है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा पुलिस महानिरीक्षक भी दे सकता है, उप पुलिस उपनिरीक्षक भी दे, दे सकता है और अपर पुलिस महानिदेशक भी दे सकता है। चारों ही ऑप्शंस यानी कि तीनों ही ऑप्शंस ऊपर के बिल्कुल ठीक हैं। आपराधिक मना स्थिति में शामिल नहीं है क्या? आपराधिक मना स्थिति में क्या शामिल नहीं है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका हेतु। आपराधिक मना स्थिति में हेतु शामिल नहीं है। आपराधिक मना स्थिति को आशय, ज्ञान तथा उपेक्षा आदि शब्दों से अभिव्यक्त किया जाता है, अतः आपराधिक मना स्थिति में हेतु शब्द जो है वो शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तिगत शारीरिक या व्यक्तिगत शारीरिक सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संबंध जो है वो सही है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 45, चार ऑप्शंस यहाँ पर आपके सामने हैं, तीन ये हैं, एक आपको ये दिख रहा होगा। तो फिलहाल इन्हीं तीनों में से आपका सही आंसर है कि यह अधिकार किसी के भी विरुद्ध हो सकता है। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि इस यातायात प्रतीक का मतलब क्या है। पहले आप यातायात प्रतीक को देख लीजिए अच्छे से, फिर इसका मतलब बताइएगा। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, इस यातायात प्रतीक का मतलब है कि आगे आदमी जो है वो काम पर है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। किस धारा के अधीन परिचालन अनुज्ञप्ति हेतु उम्र 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए?
तो किस धारा के अधीन? धारा इकतीस के अधीन। दूसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन करेक्ट। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के धारा 31 के अंतर्गत फिल इन द ब्लैंक्स की लिखित पूर्व अनुमति के बिना कोई भी व्यक्ति वन्य जीव अभ्यारण्य में किसी आयुध के साथ प्रवेश नहीं करेगा। तो फिल इन द ब्लैंक्स के स्थान पर आपको बताना है, चारों ही ऑप्शंस आपके सामने हैं। मुख्य वन्य जीव मुख्य वन्य जीव अभिरक्षक या प्राधिकृत अधिकारी, उपरोक्त दोनों है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण के प्रकार होते हैं। तो पर्यावरण के कितने प्रकार होते हैं सर? पर्यावरण के दो प्रकार होते हैं, भौगोलिक पर्यावरण और जैविक पर्यावरण। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 के अंतर्गत दहेज लेना, दहेज देने या दहेज लेने के लिए शास्ति का उपबंध होना होगा किस धारा में? तो सही आंसर हो जाएगा आपका धारा थर्ड में, तीसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं अनअकैडमी पर डेली बेसिस पे चार क्लास ले रहा हूं। चारों ही क्लास की टाइमिंग आपके सामने है, जिसमें पॉलिटी, हिंदी को कवर मैं कर रहा हूं, ठीक है। अब ये क्लास आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट है कि आप कोई कोर्स कहीं से भी आपने कोई ऑनलाइन कोर्स परचेस किया होगा पैसों का, उससे इसकी तुलना कर लेना, तो आपको कहीं ऐसा नहीं लगेगा ये Free Special Class और आपको बिल्कुल टाइम वेस्ट किया जा रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप एक क्लास में आइए, अपने 10-15 मिनट दीजिए कोई भी एक क्लास में। क्लास पसंद ना आए तो मैं तो डायरेक्टली कहता हूँ कि क्लास को डिसलाइक करो और अपने दोस्तों से और डिसलाइक करवा दो, मुझे कोई भी आपत्ति नहीं होगी, लेकिन एक बार क्लास में ज़रूर आओ। डिस्क्रिप्शन में सारी ही क्लास का लिंक मैं प्रोवाइड करवा दे रहा हूँ। अगर आप दिए गए लिंक से, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से क्लास तक नहीं पहुँच पा रहे हैं तो बता दे रहा हूँ कि आपको किस तरीके से क्लास तक पहुँचना है।
आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह 11 बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पी सी एस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने हिंदी को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको हिंदी मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहाँ पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस, सैंतीस, सैंतीस मिनट पहले। तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं, आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा जैसा कि मैंने आपको बताया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, वारंट कब निष्प्रभावी होता है? जल्दी बताइए सर, वारंट जो है वो निष्प्रभावी कब होता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा जब उसका निष्पादन कर दिया जाता है या जबकि उसे जारी करने वाला न्यायालय उसे रद्द कर दे। तो इन दोनों ही कंडीशन में वो वो प्रभावशाली नहीं होगा। धारा 420 भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध है सात वर्ष के कारावास अथवा अर्थदंड से दंडनीय या संज्ञेय है, यानी कि तीसरा ऑप्शन करेक्ट, क्योंकि जो धारा 420 है वो धोखा देना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से कौन एक अपराधी है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उत्पीड़न के कारण रिश्वत देने वाला व्यक्ति, ये एक अपराधी की श्रेणी में आएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, यदि कोई बैरिस्टर, लीडर या वकील युक्ति युक्त आधार के लिए आधार के बिना कोई प्रश्न पूछता है तो न्यायालय इसकी रिपोर्ट कर सकेगा किसको? तो न्यायालय जो है इसकी रिपोर्ट जो है वो या तो उच्च न्यायालय को करेगा या स्टेट वॉर काउंसिल को करेगा या वॉर काउंसिल ऑफ इंडिया को करेगा, किसी को भी कर सकेगा वो। चौथा ऑप्शन करेक्ट। रक्स रेक्स बनाम गोविंदा में भारतीय दंड संहिता की निम्नलिखित में से किन धाराओं के प्रावधानों के मध्य के अंतर के बिंदुओं को स्पष्ट किया गया था? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, धारा 299 और 300, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारतीय साक्ष्य अधिनियम के किस प्रावधान के अंतर्गत वैध विवाह के दौरान उत्पन्न बच्चे और सत्य को सत्ता को उपधारित किया गया है? किस धारा के अंतर्गत? तो धारा 112 के अंतर्गत, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सी से दो गा में निम्नलिखित में से क्या परिभाषित है? तो यहाँ पर संज्ञेय अपराध परिभाषित है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में आपराधिक षड्यंत्र को परिभाषित किया गया है? तो किस धारा में आपराधिक षड्यंत्र को परिभाषित किया गया है? धारा 120 का में, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची संबंधित है, तो भारतीय संविधान में आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा भारत की भाषाओं से, जो 22 भाषाएं हैं, तीसरा ऑप्शन करेक्ट, मान्यता प्राप्त। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द जोड़ा गया, बेहतरीन क्वेश्चंस।
तो कब जोड़ा गया ये? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत, है ना। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 संबंधित है किससे, जो कि अब समाप्त कर दिया गया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा ये। तो सही आंसर हो जाएगा जम्मू और कश्मीर की विशिष्ट स्थिति से। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दुनिया के निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय भारतीय संविधान में राजकीय नीति नीति तत्वों को शामिल किया गया है? आप सभी लोग जानते हैं। तो राजकीय नीति तत्व कहाँ से लिए गए हैं? डीपीएसपी, ये आपके आयरलैंड से लिए गए हैं। पहला ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया? जल्दी बताइए, किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा संघीय। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संविधान की प्रस्तावना में भारत को कहा गया है। चारों ही ऑप्शंस देख लो पहले आराम से, फिर इस क्वेश्चंस का आंसर देना। मैं जूम आउट भी कर दे रहा हूँ ताकि चारों ऑप्शंस आपको दिख जाएं। देखो, तो भारतीय संविधान में प्रस्तावना को भारत प्रस्तावना में भारत को सर्वसत्ताधारी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य कहा गया है। ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध को किस रूप में जाना जा, जाने लगा? तो किस रूप में जाना जाने लगा? बुद्ध, क्योंकि बुद्ध का मतलब होता है ज्ञान संपन्न व्यक्ति। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह का विद्रोह नहीं किया? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? कार्ल मार्क्स। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मुस्लिम लीग के लाहौर सत्र में पाकिस्तान की मांग फिल इन द ब्लैंक्स में की गई। तो फिल इन द जो पाकिस्तान का जो लाहौर सत्र है या मुस्लिम लीग का जो लाहौर सत्र है वो कब हुआ था, ये हमसे पूछा। तो सही आंसर हो जाएगा 1940। वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना किसने की थी? आराम से बता सकते हैं, ध्यान रखना ये पत्रिका की बात हो रही है। तो वंदे मातरम पत्रिका की जो स्थापना है ये अरविंद घोष ने की थी, ठीक है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग कितना है? आकार की बात हो रही है, ध्यान रखना, गुरुत्वाकर्षण की बात नहीं हो रही है। तो चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग एक बटे चारवा भाग है, ठीक है। तो यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। पटाखा किस देश की मुद्रा है? तो पटाखा किस देश की करेंसी है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका मकाओ। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस रासायनिक अभिक्रिया से ऊष्मा निकलती है उसे क्या कहते हैं? जिससे ऊष्मा निकलती है उसको ऊष्मा क्षेपी कहते हैं, जिसमें ऊष्मा एब्जॉर्ब होती है उसको ऊष्मा शोषी कहते हैं। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल करेक्ट होगा। जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है, तो सही आंसर हो जाएगा सतत विकास के अध्ययन स्थल। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कुद लोक नृत्य यहाँ का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है, तो कुद लोक नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? जम्मू और कश्मीर का। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, तो ये वाला देखो, प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज 1909 में महात्मा गांधी ने स्पष्ट किया था कि भारत में ब्रिटिश शासन स्थापित किया किया गया था।
किसके सहयोगियों से? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा भारतीयों के सहयोग से, पहला option correct. Kabaddi fill in the blanks राज्य का आधिकारिक खेल नहीं है। किस राज्य का आधिकारिक खेल नहीं है कबड्डी? तो सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। बल्कि ये सारे महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और पंजाब, इन सभी का राजकीय खेल क्या है? कबड्डी। ठीक है, जो राजस्थान है इसका राजकीय खेल बास्केटबॉल है, ध्यान रखना। विश्व गौरैया दिवस प्रतिवर्ष 20 मार्च को मनाया जाता है, किसके लिए? गौरैया के संरक्षण हेतु जागरूकता बढ़ाने के लिए, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान संस्थान केंद्र कहाँ पर है? क्वेश्चन नंबर 77, तो कहाँ पर है? सही आंसर हो जाएगा आपका मेरठ, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दलहन जो है ये कानपुर में स्थित है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? तो लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? तो ये सड़कों के विकास से संबंधित है। लास्ट है आपका कि उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस फसल का सर्व सर्वप्रमुख उत्पादक है? उत्तर प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ना भूलना, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।